Khagaria जिला मुख्यालय से 40 किलोमीटर दूर परबत्ता प्रखंड के सौर दक्षिणी पंचायत में एक गांव है भरतखंड। यहाँ एक मुगलकालीन ऐतिहासिक महल है जो बावन कोठरी तिरपन द्वार महल के नाम से प्रसिद्ध है। इसमें बावन कमरे और तिरपन दरवाजे हैं। यह महल पाँच बीघा पाँच कट्ठा पाँच धूर और पाँच धुरखी के क्षेत्रफल में बना हुआ है। इस ऐतिहासिक किलेनुमा महल का निर्माण सत्रहवीं शताब्दी में मध्य प्रदेश के सोलंकी वंश के राजा वेरम सिंह ने मुगलकालीन कारीगर मोहम्मद बरकाती मियाँ के हाथों करवाया था। मालूम हो कि मुंगेर का प्रसिद्ध किला भी कारीगर मोहम्मद बरकाती मियाँ ने ही बनाया था। इस महल के प्रांगण में चमत्कारी मंडप एवं सुरंग का भी निर्माण कराया गया था। निर्माण में राख, चूना और सुर्खी का उपयोग किया गया था। इस महल को बनाने में एक से दो फीट तक के इक्यावन प्रकार के ईंटों का प्रयोग किया गया था। इस महल की भव्यता के किस्से आज भी मशहूर है। महल की भव्यता और अनोखी कलाकृति को देखकर लोग आश्चर्यचकित हो जाते हैं। इस महल की तुलना जयपुर के हवा महल से की जाती है। स्थानीय लोग इसे बोलचाल की भाषा में भरतखंड का पक्का भी कहते हैं। चमत्कारी मंडप के चारों खंभे पर चोट करने पर अलग अलग तरह की मनमोहक आवाज़ सुनाई देती है, जो अभी भी लोग महसूस करते हैं। महल के प्रांगण में रानी के लिए स्नान करने का तालाब, महल से मंदिर तक जाने के लिए सुरंग, दीवारों पर की गई सुंदर चित्रकारी और अद्वितीय नक्काशी है। इस महल को भूल भुलैया के नाम से भी जाना जाता है। महल के अंदर जाकर बाहर निकलने पर यह पता ही नहीं चलता है कि किस द्वार से प्रवेश किए हैं और किस द्वार से निकलें। अभी भी दूर दूर से लोग महल को देखने आते हैं। महल के नायाब नक्काशी दृश्य को देखकर अविस्मरणीय सुखद अनुभूति होती है। पूर्व में यहाँ महल द्वार पर एक शिलापट्ट भी था, जिसमें निर्माण तिथि अंकित होने के साथ साथ कलाकारों के द्वारा महल के बारे में सारी बातें अंकित की गई थी। इसमें इस महल की पौराणिकता का प्रमाण मिलता था। कलाकारों द्वारा बनाए गए नक्शे एवं चित्र आज भी लोगों को प्राचीन कला से रूबरू कराते हैं। इस महल के कुछ ही दूरी पर गंगा नदी, शिव मंदिर और प्राचीन दुर्गा मंदिर भी है। बताया जाता है कि प्राचीन काल में भरतखंड गांव का नाम वटखंड था। यहाँ बौद्ध भिक्षु आकर तप और साधना किया करते थे, लेकिन दुख की बात है कि कई अवशेष अब खंडहर में तब्दील होकर जमींदोज होने के कगार पर आ गए हैं। ऐतिहासिक महत्व की दृष्टि से प्रसिद्ध यह महल उद्धारक की बाट जो रहा है।
इस धरोहर को संरक्षित करने और पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने के लिए कई बार अधिकारियों और जनप्रतिनिधियों द्वारा पर्यटन विभाग को पत्र लिखा गया। महल निरीक्षण के लिए कई बार इतिहासकार और पुरातत्ववेत्ता आए, लेकिन शासन प्रशासन की उपेक्षा के कारण अब तक न तो इस परिसर को पर्यटक क्षेत्र ही घोषित किया गया है, न ही इसके विकास एवं संरक्षण के लिए कोई कदम उठाया गया है। इससे आम लोगों में क्षोभ है। इस धरोहर को नई पहचान मिलने की सदियों पुरानी आस भरतखंड गांव सहित जिले वासियों को है।